नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रता जिसके बाद चंडिगर में कुछ सीन्स शूट करने के बाद जानवी मुंबई वापस लोट आई थी रिपोर्ट्स में बताया जा रहा है कि जब बॉबी देउल की फिल्म की पठियाला में शूटिंग की तैयारियां की जा रही थी तब वहाँ कुछ किसान आ गए और उन्होंने क्रू को वहाँ से वापस जाने के लिए बोल दिया बताय जा रहा है किसानों ने कहा है कि जब तक केंदर सरकार उनकी मांगों को नहीं मानती तब तक वो पंजाब में बॉलिवूट फिल्मों की शूटिंग नहीं होने देंगे किसानों ने इस बात पर भी नाराजगी जताई है कि ना तो बीजेपी एमपी सनी देउल और ना ही धरमेंदर ने किसानों को अपना समर्थन दिया है जबकि वो भी पंजाब से ही तालुक रखते हैं हलाकि धरमेंदर किसानों को लेकर अपना दुख ट्वीटर पर कई बार बया कर चुके हैं यही वज़ा है कि किसानों ने बॉबी दियोल पर अब अपना गुस्सा निकाला है बतादे फिल्म लब हॉस्टल में बॉबी दियोल के लावा सान्या मलोत्रा और विक्रांत मैसी मुखे भूमिकाओं में है इस फिल्म का डिरेक्शन शंकर रमन कर रही है और इसे शारुक खान की कंपनी प्रेड्यूस कर रही है अब देखना है कि इस फिल्म की शूटिंग कप और कहां हो पाती है फिल्हाल तो शूटिंग को टाल दिया गया है बतादे हाल ही में इंटरनाशनल स्टार रहाना ने किसान आंदोलन पर ट्वीट कर इसे और हवा दी है जिसके बाद से ही इसे लेकर और भी ज्याता बावाल मचा हुआ है हाल ही में ऐसी खबरे भी आई थी कि रहाना को किसान आंदोलन पर ट्वीट करने के लिए करोडों की रकम भी दी गई है रहाना के अलावा ग्रेटा खनबर्ग और मिया खलीफा ने भी किसानों का समर्थन किया था है विदेशी हस्तियों को भारत के आंतरिक मामले में घुस्ता देख अक्षय समेथ कई पॉलिवुड स्टार्स ने लतार लगाई है बातकर ने बॉपी देउल की तो वो आखरी बार वेब सीरीज आश्रम में नजर आये थे जिसमें उनकी आक्टिंग की काफी तारीफ हुई थी जल्द ही वो कई बड़ी फिल्मों में नजर आने वाले हैं फिलाल तो किसानों ने उनकी नई फिल्म लब हॉस्टिल की शूटिंग रोकती है ऐसी खबरे आ रही है वैसे इस खबर पर आपका क्या कहना है कमेंट करके हमें जबूर बताए